रोहतक में चल रही है भाजपा चुनाव प्रबंधन समिती की बैठक के बाद माननिय मुख्यमंत्री नायब सैनी जी पत्रकारों से रूबरू हुए बैठक में हर्याना के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ऊर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल राज्यस्भा सांसत सुभाश बराला हर्याना भाजपा प्रदेश सह प्रभारी सांसत सुरेंदर नागर प्रदेश संगठन महामंत्री फनींदर नात शर्मा मुख्यरूप से मौजू और उसमें हर बिंदू के उपर चर्चा कुई है, हमने दस की दस लोग सभा की सिटेंग वो जीतनी है, क्योंकि जिस परकार का एक वाता वर्ण नरेंदर मोदी जी की सरकार में और इस डबल इंजिन की सरकार के अंदर वो बना है, और लोगों के एक योजना बत्तरी के सेंतकलाब पहुंचाया है, उसकी मनेजमेंट को लेकर के आज अलग-अलग हेड को उसमें डीपली चर्चा हुई है, यहां से जीत करके तीसरी बार आधणिया नरेंदर मोदी जी को इस देश का परधान मंत्री बनाने का हर्याना एहम भूमी का अदा करेगा, उसको लेकर के सारी विवस्था की के बैठेगा, देखिए हमारे सामने, क्योंकि यह चुनाव है, चुनोती कोई नहीं है, कॉंकरस का जो ब्रहस्टाचार है, कॉंकरस के दो कारेकाल परहा है, अगर मैं एक छोटी बात करूं क्योंकि लोग भूसते नहीं हैं बात करूं, अगर मैं लेबनाफासा, नहीं बूल है, लोग आठेगे जाए, नरेंदर मोदी जी ने वो लाइन तो खतम की, परन्तु उस माता बहन के घर के अंदर भी गैस का कनेक्शन स्रेंडर पहुचाया, जिसके घर के अंदर 75 वर्सों में कॉंकरस ने नहीं दिया था, वहां भी नरेंदर मोदी ने दिया है, इस बात को लोग समझ रहे हैं, कि ये सरकार अगर कॉंग्रस की आती है, तो भरस्ता चार गती से बढ़ेगा, और अगर नरेंदर मोदी की सरकार बनती है, तो विकास की तेज गती से आगे देश बढ़ेगा, ये लोग बिल्कुर समझ रहे हैं, प्रेना मर्याना की राजनीती तै करेंगा, और कॉंग्रेस की विदान सवा में सरकार इस सीट की जीत की वज़े से बनेगा, ये पिछले बार भी बोल रहे थे, जद बापु बेटा खड़े थे, आपको मालू में सद आपके पास हूं कि कोई बाइट होगी, बेभाई ये चुनावताय करेगा अगला विधान साब का बोलते हैं परंतु लोग निर्णे करते हैं सर अब सियम बने हैं किया आपका विजन है परदेश को लेकर देखिए विजन जो नरेंदर मोदी जी की नीपिये हैं और मनोहरलाल जी ने बड़ा जवर्दस्त काम गुड़ गवर्नेस के अंदर हरियाना के अंदर किया है हमारी प्राथमिकता है उन कामों को मजबूती से आगे बढ़ाना नरेंदर मोदी जी की जो नीपिये हैं उनका अंतिव विक्ति तक लाग पहुंचे है चाहे वो आयूश सन्नों को फसल बीमा योजना के माध्यूं से सुरक्षित करने की बात है चाहे परधान मंत्री आवास नใके पहुंचाने की बात है बहुत सारे ऐसे कारिया है जो नरेंदर मोदी की सरकार डबल इंजन की सरकार ने किये हैं उन कामों को आगे बढ़ाने यह हमारी प्राथमिक्ता है और लोगों को घर बैठे सुविधा मिले आज मुझे इस वात की खुशी है कि आगर विक्ति की उमर सा आजाती है नहीं तो वो 6-6 मिन ने तो कॉंग्रस की समय में ये कॉंग्रस की सरकार थी चक्र काटता रहता था कि मेरी पैंसन बनेगी और फिर सेवा करनी पड़ते थी आज ना सेवा की जरूरत है ना चक्र काटने की जरूरत है आज घर में उसके पैंसन बन करके आ जाती है आज इस परकार का लोग चाहते हैं कि इस परकार का सासना अनिलवीच नाराज क्यों चल रहे हैं? रह तक से शिव कुमार शर्मा की रिपोर्ट कैमरमेन युगमार्क टीवी